टीटोंटी विश्वकप का क्वालिफाइंग राउंड खक्मुहा उसके बाद असली जंग सुरू हो गई सूपर बारा राउंड के अपने पहले मुकाबले में मेजबान आस्ट्रेलिया को निज़िलेंड ने करारी माद दी इसके बाद भारत और पाकिस्तान का अभिशांदार मुकाबला हुआ वहीं इंग्लैन ने अफगानिस्तान के खिलाब बेहतरीन जीत दर्च की और T20 वर्ल्ड कप में अपनी सुरुवात स्वांदार तरीके से की ऐसे में सभी पूर्व दिगज़ खिलाडी आस्ट्रेलिया में खेले जा रहे हैं वर्ल्ड कप को लेकर अपनी प्रतुक्रियाएं दे रहे हैं और सभी अपनी पसंदीदा टीमों को लेकर बातचीत कर रहे हैं इसके अलावा तमाम प्लेयर्स ऐसे हैं जो टी टॉन्टी वर्ल्ड कप की ट्रॉफी जीतते हुए अपनी बेहतरीन टीम को देखना चाहते हैं वहीं अब इसी कड़ी में BCCI के फूरवर्धक्ष सौरफ गांगुली ने भी अपना बयान जारी किया है और उन्होंने अपनी टॉप चाल टीमों के लिस्ट शेयर की है जिसमें पाकिस्तान और लिंजिलैंड को उन्होंने जगा दी है गौर तलब है कि टीम इंडिया ICCI T20 वर्ड कप 2021 में से ही फाइनल तक नहीं पहुँच पाई थी उसे पाकिस्तान के खिलाफ 10 बिकेट से मिली करारी हार के बार टूर्नामेंट से बाहर होना पड़ा जिस पर बात करते हुए गांगुली ने कहा कि बीती बातों का ध्यान देना जरूरत नहीं है उन्होंने अपने बयान में कहा जो पहले हो चुका है उस पर बात करने का कोई फाइदा नहीं टीम इंडिया खिताब जीतने की प्रबल दावेदार है वर्ल्ड कप में जंग बिलकोल अलग होती है जो भी टीम उन दो तीन सब्ता में अच्छा क्रिकेट खेलती है वही जीतती है देखिए अब कुछ भी कह होगा दच्छन उफ्री का अच्छी बॉलिंग साइड है और उस्टेलिया में इस फैक्टर से असर पड़ेगा फिलहाल अब ये देखना दिल्चस्प होगा कि गांगुली की ये प्रेडिक्शन कितनी सही साबित्य होती है और टीम इंडिया इस विसकप में किस तरीके से प